नमस्कार दोस्तों, जैसा कि सौरभ शुक्ला जी ने बताया कि मेरा नाम कमलेश शुक्ला है और मैंने अभी हाल ही में 2016 जूनियर असिस्टेंट की टाइपिंग टेस्ट दी है 13 जनवरी को। उसमें मेरी स्पीड इंग्लिश के लिए 48 word per minute 100 percent accuracy के साथ और हिंदी की स्पीड उनतालीस word per minute 100 percent accuracy के साथ थी। और मैंने सबसे पहला अपना टाइपिंग एग्ज़ाम जो है 2015 जूनियर असिस्टेंट का ही था, टाइपिंग दिया था 2016 में। और मैं उस समय टाइपिंग बिल्कुल भी नहीं जानता था और शुरुआत ही मैंने टाइपिंग की की थी। तो उस समय मेरा इंग्लिश में 28 वर्ड पर मिनट गया था और हिंदी 25 वर्ड पर मिनट मांगा था। मेरा शायद 20 या 22 गया, मुझे कंफर्म याद नहीं है। 20 वर्ड पर मिनट मान लेते हैं गया था। तो जब मैं बाहर निकला एग्ज़ाम सेंटर से तो मैंने क्या सीखा, उसमें मैंने यही सीखा कि मैं वहाँ घर पे तो अच्छी टाइपिंग कर लेता था, पैंतीस चालीस तक पहुँचा देता था, लेकिन यहाँ पे क्यों नहीं कर पाया? तो पता चला कि मेरे हाथ पैर काँप रहे थे और मैं बिल्कुल भी टाइपिंग वहाँ पे नहीं कर पाया और बहुत ज़्यादा प्रेशर में चला गया।
यानी कि वहाँ पे शांत रहना ज़रूरी रहेगा।
हाँ बिल्कुल, वहाँ पे आप जाइए तो बिल्कुल एकदम शांत होके जाइए, बिल्कुल डरिए नहीं। आप डरेंगे नहीं तो बहुत अच्छी टाइपिंग कर देंगे। फिर उसके बाद मेरा इलाहाबाद हाई कोर्ट संविदा की वैकेंसी निकली थी, तो उसमें रेमिंगटन रेमिंगटन इंस्क्रिप्ट पे मांगा गया था, सॉरी मंगल इंस्क्रिप्ट पे मांगा गया था, तो उसमें मैंने टाइपिंग दी थी तो उसको क्वालिफाई किया था।
मंगल
फिर उसके बाद फाइनल में सिलेक्शन नहीं हुआ। फिर उसके बाद इलाहाबाद हाई कोर्ट की फिर से आई वैकेंसी, उसमें रेमिंगटन गेल मांगा था, तो मैं इंस्क्रिप्ट से हट के फिर रेमिंगटन गेल में सीखा टाइपिंग। फिर तीसरी वैकेंसी आई, उसमें रेमिंगटन सॉरी रेमिंगटन गेल नहीं मांगा, फिर मांगा मंगल इंस्क्रिप्ट मांगा।
इंस्क्रिप्ट
फिर उसमें हफ्ते भर की टाइपिंग दी गई थी मुझे और मैंने पाँच छः घंटे लगातार टाइपिंग करके और एक हफ्ते में अपनी स्पीड बहुत अच्छी कर ली थी। तो परेशानी तो शुरू में हो सकती है, क्योंकि जब आप टाइपिंग करते हैं रेमिंगटन गेल में करते हैं, जो कि Kruti dev से एकदम मिलता जुलता है, और जो इंस्क्रिप्ट है इंस्क्रिप्ट है ये देवनागरी से एकदम मिलती जुलती है।
मिलता है, हाँ।
कुछ वर्ड हैं जो दोनों के इधर उधर होते हैं, नहीं तो दोनों सेम ही हैं। तो आप जब पहले टाइपिंग करेंगे तो भूल जाएंगे, उंगली आपकी जाएगी तो कभी कभी Kruti dev वाली रेमिंगटन Kruti dev की इंस्क्रिप्ट पे जा सकती है, इंस्क्रिप्ट की Kruti dev पे जा सकती है। ये आप प्रैक्टिस एक दो घंटे करते हैं तो आप सीख जाते हैं तुरंत ही।
यानी कि अगर हम प्रैक्टिस करेंगे तो चेंज करने में परेशानी ज़्यादा नहीं होगी। तो देखिए यहाँ पर एक बात आपको ध्यान रखना है कि आप जिस भी फ़ॉन्ट पे, जिस भी लेआउट पे टाइपिंग करते हैं, आप लगातार करते रहिए। जैसे ही ऑफिशियल नोटिस आती है, देखिए क्या करेंगे, जिन जो लोग जो है पहले सीखे थे, बीच में छोड़ दिया, अब उन्हें दोबारा से जो है 25 और 30 स्पीड लाने में कितना समय लग सकता है, ये जो है प्रश्न ज़रूरी, तो इसके बारे में थोड़ा सा आप जानकारी दीजिएगा।
जैसे अभी मैंने आपको बताया कि तेरह जनवरी को ही मेरा U P triple S C का typing test था तो मैंने इसके लिए ज़्यादा से ज़्यादा दस पंद्रह दिन में ही typing फिर से पुरानी पटरी पे मेरी आ गई। ये एग्ज़ाम मेरा पेंडेमिक के पहले नवंबर 2019 में होना था, जो नहीं हो पाया। तो आप देख सकते हैं ये लगभग एक मही, एक साल चार, तीन चार महीने हो गए होंगे, फिर उसके बाद मुझे typing करनी पड़ी। फिर भी मेरा ये अनुभव रहा कि आप typing करेंगे, एक दो घंटे देंगे तो फिर से आपकी वही स्पीड फिर से आ जाएगी। तो मुझे नहीं लगता इससे कोई दिक्कत होनी चाहिए। तो मुझे लगता है कि इससे कोई दिक्कत आपको होनी नहीं चाहिए। आप फिर से typing में बिल्कुल वही स्पीड पा सकते हैं जो पुराने छात्र हैं, जो typing पहले करते थे, अब नहीं किसी कारणवश किए हैं और फिर से एग्ज़ाम के लिए करना चाहते हैं typing, तो दो तीन घंटे देंगे, उनकी फिर से वही स्पीड आ जाएगी।
एक बात और है, देखिए मंगल फॉन्ट और इंस्क्रिप्ट की हमने बात कर ली है। एक्यूरेसी की है, देखिए कभी-कभी गलती होती है, छात्र स्पीड के चक्कर में एक्यूरेसी छोड़ देते हैं, तो हमें एक्यूरेसी पे कितना ध्यान देना ज़रूरी रहेगा एग्जाम सेंटर में?
मैं बताना चाहूँगा, मेरे साथ भी ऐसा होता है, जब मैं सोचता हूँ कि मेरी स्पीड साठ सत्तर ऐसे पहुँचा दूँ तो फिर एक्यूरेसी बहुत गड़बड़ हो जाती है और गलतियाँ भी बहुत ज़्यादा हो जाती हैं।
एक्यूरेसी गड़बड़ होती
और जब मैं नॉर्मल होके चलता हूँ कि नहीं मुझे हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी रखनी है, तो मैं कैसे भी typing करूँ मेरा पैंतालीस पचास ऐसे चला जाता था। तो आप एक्यूरेसी पे ध्यान रखिए, आपकी typing बहुत अच्छी होगी। और मैं यहाँ पे एक चीज़ और बताना चाहूँगा सभी मित्रों को अपने कि जब हम पांच गलतियाँ करते हैं, जो मतलब सबका अलग-अलग रूल हैं, लेकिन जो जूनियर असिस्टेंट का यहाँ पे हमारे यहाँ रूल है, उसमें पांच गलती करने पर आपका एक वर्ड पर मिनट घट जाता है।
हाँ,
इससे आपकी एक्यूरेसी भी कम होती है और स्पीड भी कम हो जाती है,
यानी कि अगर हम यानी कि अगर हम पांच शब्द गलत लिखते हैं तो हमारा एक वर्ड प्रति मिनट का जो स्पीड है वो माइनस हो जाएगा।
वो माइनस हो जाता है। ये रूल हमारे यहाँ चलता है।
हाँ,
तो इससे मैं एक चीज़ देखता हूँ कि आपकी एक्यूरेसी भी घट जाती है और वर्ड पर मिनट घट जाता है। जैसे मान लिया आपको 200 वर्ड करना है तो आपने एक सौ पंचानवे वर्ड सही किए और फिर पाँच वर्ड गलत कर दिए, तो आपने तो 40 वर्ड पर मिनट किया, लेकिन आपका जो नेट स्पीड है वो 39 हो जाएगा। लेकिन आप स्पीड और अच्छी करते हैं और गलतियां कम करते हैं तो आपकी स्पीड और नेट स्पीड और ग्रॉस स्पीड दोनों सेम रहेंगी।
यानी कि एक्यूरेसी और स्पीड दोनों मैटर करता है आपके जो है टेस्ट क्वालिफाई करने के लिए।
बिल्कुल सर।
तो आप सबसे पहले बताइए कि आपने जो भी हाल ही में तेरह जनवरी को देखिए यहाँ पे उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग में इन्होंने जो है हाल ही में भी तेरह जनवरी को टेस्ट हुआ था typing का, इन्होंने दिया था। तो वहाँ पर आपकी स्पीड क्या रही थी हिंदी में और इंग्लिश में, और आपकी एक्यूरेसी क्या रही थी, ये एक बार स्पष्ट कर दीजिएगा ताकि बाकी छात्र भी ध्यान से इस बात को समझ लें कि एक्यूरेसी कितनी ज़रूरी है। आपकी स्पीड कितनी रही थी जूनियर
मेरी स्पीड अभी UP triple S C दो हज़ार सोलह जूनियर असिस्टेंट के लिए इंग्लिश की स्पीड मेरा अड़तालीस वर्ड पर मिनट था और हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी थी। मैं स्पीड और बढ़ा सकता था, लेकिन मैंने सिर्फ और सिर्फ क्वालिफाइंग था तो इसीलिए एक्यूरेसी पे ही ध्यान दिया।
एक्यूरेसी
मैंने ये सोचा कि गलती एक भी नहीं करनी है और स्पीड मेरा अच्छा हुआ और अड़तालीस वर्ड पर मिनट इंग्लिश में गया।
और हिंदी में?
और हिंदी मैंने इंस्क्रिप्ट पे किया था, मंगल इंस्क्रिप्ट पे, तो उसमें मेरा उनतालीस पर उनतालीस वर्ड पर मिनट गया था और उसमें भी हंड्रेड परसेंट एक्यूरेसी थी।
यानी कि आपकी इंस्क्रिप्ट में, आपने हिंदी में इंस्क्रिप्ट पे जो है typing किया था।
यस सर मैं एक चीज़ छात्रों को अपने तरफ़ से बताना चाहता हूँ कि एग्ज़ाम हॉल में वो क्या क्या चीज़ें ध्यान रखें typing के लिए, जो मैंने फेस किया है और ये मुझे लगता है कि बताना बहुत ज़रूरी है।
हाँ, बहुत ज़रूरी।
तो आप जैसे एग्ज़ाम में नौ बजे से आपका एंट्री होना है तो आप कोशिश ये करिए कि आप नौ बजे ही एंट्री करें। अगर मान लिया दस बजे, ग्यारह बजे, चाहे जब एग्ज़ाम शुरू हो, लेकिन आप ये कोशिश करिए कि आप नौ बजे आप परीक्षा हॉल में typing जहाँ हो रहा है वहाँ आप एंट्री कर लीजिए सबसे पहले। ये मत सोचिए कि ग्यारह बजे एग्ज़ाम है तो हम ग्यारह बजे या आधा घंटे जब बंद होगा तब घुसेंगे तो ये रूम हॉल में जाएँगे तो ये दिक्कत होगी, ये दिक्कत हो जाती है। क्योंकि आप जब परीक्षा हॉल में जाते हैं तो जो डर होता है वो एक घंटे में सारा निकल जाता है और एक पॉजिटिव एनर्जी आती है। तो ये चीज़ थोड़ा ध्यान रखें।
और एग्ज़ाम हॉल में किन किन बातों का ध्यान रखना ज़रूरी रहेगा?
बस ये ध्यान रखें कि आपने तो typing बहुत अच्छी की है, आप घर पे अपने बहुत अच्छी typing करते हैं, तो आप बहुत आराम से जाइए, बिल्कुल बिना कांपे। ये मत सोचिए कि यार मैं तो फेल हो जाऊँगा या कुछ नहीं, मेरी स्पीड क्या होगी। बिना किसी दबाव के जाएँगे, आप जो स्पीड घर पे मारते हैं उससे बहुत अच्छी आपकी स्पीड निकल के आएगी और आप ये फ़र्क देखेंगे। और मेरा अनुभव है तो मैं तो ये कहूँगा कि जब आप typing करें तो किसी बंदे को आप पीछे खड़े कर दीजिए, तो आप पाएँगे कि आप परीक्षा परीक्षा कक्ष का जो माहौल है वो आप पाएँगे, घर पे ही पाएँगे।
वो घर पे मिलेगा। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
क्योंकि जब आपका कोई, आप typing कर रहे हैं, आपको कोई ऑब्ज़र्व कर रहा है, तो आप देखते हैं आपके थोड़ा हाथ काँपते हैं या ऐसा का, तो आप सीरियस होके करते हैं, तो इससे मुझे लगता है बहुत अच्छी स्पीड आएगी।
तो आप सीरियस होकर करेंगे।
और आप अगर बहुत अच्छी typing करते हैं तो आप ये एक चीज़ एक बार ये ट्राई करके देखिए कि आप किसी पीछे अपने व्यक्ति को खड़े करिए और उससे कहिए आप देखिए कि मैं कैसे typing करती हूँ करती हूँ या करता हूँ, तो आपका बहुत अच्छा typing हो जाएगा।
तो क्या 40 दिन या 45 दिन में हिंदी में 25 से ज़्यादा और इंग्लिश में 30 से ज़्यादा स्पीड क्या प्राप्त की जा सकती है?
जी हाँ।
जिन लोगों ने पहले typing किया भी होगा या कुछ लोग नए होंगे।
जो नए होंगे उनके लिए मैं यही कहना चाहता हूँ कि जब आप typing करें तो आप ये ध्यान रखें कि आपके दिमाग को ना याद हो कि कौन सी की कहाँ है, कौन सा बटन कहाँ है।
बटन।
आपकी उंगलियों को याद हो कि कहाँ है वो बटन, क्योंकि जब आपकी उंगलियाँ चलेंगी तभी आपकी स्पीड तेज़ होगी। अगर आपकी उंगलियाँ नहीं तेज़ चलती हैं, जैसे जब मैं typing कर रहा हूँ, बहुत दिन बाद किया, लेकिन मेरी उंगलियों को पता है कि हाँ ये बटन कहाँ है, मुझे जाना कहाँ है, तो वो अपने आप रिएक्ट करके वहाँ पहुँच जाती है। तो ये बहुत ज़रूरी है। शुरू में आपको बहुत दिक्कतें होंगी, उंगलियों को पहुँचाने में हो सकता है उंगली इधर हो जाए, कभी-कभी बीच में चली जाती हैं, तो ये दिक्कत आएँगी। जैसे आप कोई सब्जेक्ट नहीं जानते हैं, शुरू में पढ़ते हैं तो आपको बहुत बोरिंग सा लगता है। जब आप उसके बारे में जान जाते हैं तो बार-बार पढ़ने का मन होता है। तो वैसे आपके शुरू के एक घंटे दो घंटे जब बिल्कुल आप नहीं जानते हैं तो आपको बहुत दिक्कत होगी, लेकिन जैसे जैसे आप करते जाएँगे आपको मज़ा आता जाएगा। पहले आप दस गलती करेंगे, नौ करेंगे, आठ करेंगे और धीरे धीरे ये गलतियाँ ज़ीरो हो जाएँगी। तो आप अगर शुरू कर रहे हैं अभी तो मुझे लगता है तीन से चार घंटे आप typing करें, और जिन्होंने सीखा हुआ है वो एक घंटे दो घंटे कर देंगे, तो उनके लिए पर्याप्त है typing.
तो उम्मीद है कि आपको जो है काफ़ी अपने सवालों का जवाब मिला होगा। यदि आप कोई भी हमसे जानकारी चाहते हैं, कोई प्रश्न पूछना चाहते हैं, तो आप कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। जो भी आपका जो है प्रश्न रहेगा उसका उत्तर ज़रूर दिया जाएगा। तो देखिए यहाँ पर हमने आपके लगभग सभी महत्वपूर्ण सवालों का जवाब देने का प्रयास किया है ताकि जो है आप टाइपिंग में अच्छे से कर सकें। और आप से बात करने के लिए शुक्रिया। देखिए आपने काफ़ी जो है अच्छी जानकारी छात्रों को दी है और हम उम्मीद करेंगे कि आपसे भविष्य में जो है हमारा साथ बना रहे और आपके साथ हम कुछ और जानकारी जो है अपने मित्रों के साथ साझा करेंगे।
धन्यवाद भाई।
बहुत बहुत धन्यवाद।
धन्यवाद धन्यवाद सभी को, सभी मित्रों को।